मैंने ज़िंदगी में एक ही बात सीखी है कि इंसान को कोई चीज़ नहीं हरा सकती जब तक वो खुद ना हार माने। इसी विचार के साथ मैं प्रिया आप सभी का स्वागत करती हूँ आज की करंट अफेयर की क्लास में। वीडियो शुरू करने से पहले से लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑल पर सेट कर दें। शुरू करते हैं हमारे प्रीवियस डे के क्वेश्चन से। हमारा क्वेश्चन था the International Day of Family Remittance IDFR is marked annually on which day. अंतर्राष्ट्रीय परिवार प्रेषण दिवस प्रतिवर्ष किस दिन मनाया जाता है? हमारे ऑप्शन है 16 जून, 15 जून, 14 जून, 13 जून। तो इसका सही ऑप्शन है ऑप्शन ए 16 जून। परिवार प्रेषण का अंतर्राष्ट्रीय दिवस एक संयुक्त राष्ट्र महासभा द्वारा मान्यता प्राप्त दिन है जो हर साल 16 जून को प्रवासी श्रमिकों का योगदान का जश्न मनाने, उनके परिवार के सदस्यों के जीवन में सुधार लाने और उनके लिए आशा का भविष्य बनाने के लिए मनाया जाता है। अगला क्वेश्चन देख, world's third largest diamond has been unearthed in which nation. दुनिया का तीसरा सबसे बड़ा हीरा किस देश में खोजा गया है? हमारे ऑप्शन है Australia, Angola, Tanzania, South Africa. तो इसका सही ऑप्शन है option D South Africa. Debswana diamond company ने 1 जून 2021 को दक्षिण अफ्रीका के बोत्सवाना में जवानेंग खदान में दुनिया का तीसरा सबसे बड़ा हीरा पाया। इस पत्थर का वजन लगभग एक हज़ार अट्ठानवे कैरेट है और इसका माप तिहत्तर मिलीमीटर लंबा, बावन मिलीमीटर चौड़ा और सत्ताईस मिलीमीटर मोटा है और इसका नाम अभी तक नहीं रखा गया है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, When is desertification and drought day 2021 observed? मरुस्थलीकरण और सूखा दिवस 2021 कब मनाया जाता है? हमारा ऑप्शन है जून 16, जून 17, जून 18, जून 19। तो इसका सही ऑप्शन है ऑप्शन बी जून 17। 17 जून 2021 को दुनिया भर में मरुस्थलीकरण और सूखा दिवस मनाया गया। यह दिन मरुस्थलीकरण से निपटने के लिए अंतर्राष्ट्रीय प्रयासों के बारे में जन जागरूकता बढ़ाने के लिए मनाया गया। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। Kenneth Kaunda was which nation's first president? Kenneth Kaunda किस देश के पहले राष्ट्रपति थे? हमारे ऑप्शन है South Africa, Namibia, Zimbabwe, Zambia. तो इसका सही ऑप्शन है option D Zambia. Kenneth Kaunda 1964 से उन्नीस सौ इक्यानवे तक जाम्बिया के पहले लोकतांत्रिक रूप से चुने गए राष्ट्रपति थे। उन्होंने शुरुआत में एक स्कूल शिक्षक के रूप में काम किया। अफ्रीकी स्वतंत्रता के चैंपियन का 17 जून 2021 को सत्तानवे वर्ष की आयु में दुखद निधन हो गया। अगला क्वेश्चन देखते हैं, Which nation has topped the World Competitiveness Index 2021?
विश्व प्रतिस्पर्धा सूचकांक 2021 में किस देश ने शीर्ष स्थान हासिल किया? हमारे ऑप्शन है स्वीडन, सिंगापुर, डेनमार्क, स्विट्जरलैंड। तो इसका सही ऑप्शन है ऑप्शन डी स्विट्जरलैंड। आईएमडी विश्व प्रतिस्पर्धात्मकता सूचकांक 2021 में स्विट्जरलैंड सबसे ऊपर है। इसका बाद स्वीडन दूसरे स्थान पर, जबकि डेनमार्क एक स्थान नीचे तीसरे स्थान पर आ गया है। नीदरलैंड ने अपना चौथा स्थान बरकरार रखा और सिंगापुर 2020 में अपना शीर्ष रैंकिंग से पांचवें स्थान पर खिसक गया। अगला क्वेश्चन देखते हैं। India has been ranked at which position on the World Competitiveness Index 2021? विश्व प्रतिस्पर्धा सूचकांक 2021 में भारत को किस स्थान पर स्थान दिया गया है? हमारे ऑप्शन है fifty seventh, forty fourth, forty third, thirty fourth. तो इसका सही ऑप्शन है ऑप्शन सी फोर्टी थर्ड। प्रबंधन विकास संस्थान आईएमडी द्वारा संकलित विश्व प्रतिस्पर्धात्मक सूचकांक 2021 में भारत ने अपना तैंतालीसवां रैंक बनाए रखा। सूचकांक में स्विट्जरलैंड पहले स्थान पर, उसके बाद स्वीडन दूसरे स्थान पर और डेनमार्क तीसरे स्थान पर है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। The centre has extended the validity of the Udyog Aadhaar memorandum till when? केंद्र ने उद्योग आधार ज्ञापन की वैधता कब तक बढ़ा दी? हमारे ऑप्शन है March thirty first twenty twenty two, December thirty first twenty twenty one, September twenty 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 one, July thirty first twenty twenty one. तो इसका सही ऑप्शन है ऑप्शन बी दिसंबर थर्टी फर्स्ट ट्वेंटी ट्वेंटी वन। केंद्रीय सूक्ष्म लघु और मध्यम उद्यम मंत्रालय ने उद्योग आधार ज्ञापन की वैधता 31 मार्च से 31 दिसंबर 2021 तक बढ़ा दी है। इस कदम का उद्देश्य उद्यमी ज्ञापन भाग दो और उद्योग आधार ज्ञापन धारकों को लाभ प्राप्त करने की सुविधा प्रदान करना है। एमएसएमई के प्राथमिकता प्राप्त क्षेत्र के ऋण लाभों के सहित विभिन्न मौजूदा योजनाओं और प्रोत्साहनों के तहत ये प्रावधान है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। Which nation is planning to set up an international vaccine institute? कौन सा देश अंतर्राष्ट्रीय वैक्सीन संस्थान स्थापित करने की योजना बना रहा है? हमारे ऑप्शन है श्रीलंका, इंडिया, बांग्लादेश, पाकिस्तान। तो इसका सही ऑप्शन है ऑप्शन सी बांग्लादेश। बांग्लादेश कोविड 19 सहित वैक्सीन उत्पादन के लिए एक अंतर्राष्ट्रीय संस्थान स्थापित करेगा। बांग्लादेश सरकार वैक्सीन संस्थान स्थापित करने के लिए दक्षिण कोरिया के साथ एक समझौता पर हस्ताक्षर करेगी। ये देखते हैं हमारे आज के क्वेश्चन ऑफ द डे को, जो है Which of the following state has launched the accelerator program called Rev Up? निम्नलिखित में से किस राज्य ने रेव अप नामक त्वरक कार्यक्रम शुरू किया? हमारे ऑप्शन है तेलंगाना, आंध्र प्रदेश, पश्चिम बंगाल, केरल। तो इसमें से जो भी ऑप्शन आपको सही लग रहे हो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताइएगा। और जिन्होंने प्रीवियस क्वेश्चन का आंसर सही दिया, वेल डन, कीप डूइंग, ऐसे ही आंसर देते रहिए। और अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑल पर सेट कर दे। Thank you.